यह कहानी है स्टॉंग नामी एक ऐसे फिल्म राइटर की जो अपने लिखी हुए कहानियों पर फिल्म्स बनाना चाहता है पर उसके पास कभी इतने पैसे ही नहीं आए परीबी की इस दिंदगी से वो ताम गा चुका था उसे अब एक फिल्म का प्रोड्यूसर मिलने के नहीं पुला था है जिसने उसे अपने नियो फिल्म के लिए कहानी लिखने का काम दिया था यहां अगर वो देखता है थी ये प्रोड्यूसर तो बहुत ही कोई बत्तमीज इस इंसान था वो याँ पहले से मुजूद एक राइटर को मार रहा था क्योंकि उसने वक्त पर स्टोरी कंप्लीट नहीं की थी और स्टोरी तो जॉंग की भी कंप्लीट नहीं थी इससे पहले कि प्रोडूसर उसका भी बुरा हाल करते थे वो प्रोडूसर से माफ़ी मांगते हुई उससे एक महीने का और टाइम मांगता है अपनी कहानी का प्रीट करने के लिए लेकिन प्रोडूसर उससे चाहर दिन का टाइम दे कर यहां से निकाल देते हैं पर आते ही वो काम पे लगया, कुछ अच्छा उसके जहें में आहें नहीं रहा था, एक पेज, दो पेज, सोंग के इसाब से पेज भारने के बाद, वो तंग आचाता है, और पास पड़ा अपने दादाजी का भेज़ा हुआ एक पार्सल खोलता है, इस पार्सल के अंदर एक कुएंगे पास तपा था, इस सारी काहनी सुनते ही, जोंग को खोश आगया, खोश में आते ही, जब उसने दादाजी का पार्सल देखा, तो उसमें उस घर का नक्षा था, जो सच में जेल के नक्षी से मिल रहा था, यानि खौब में जो कुछ उसने देखा, जो कुछ उसक पिराकर तोड़ देता है। उसे में उसकी नेपर उसे पुलीस में एरस्ट करा देती हैं और फाइनली वो जेल में पहुंचाता है। चेल में तो सबी कहती किसी की पर्ड़ी पार्टी बना रहे थी और ये था ग्राप क्याप उसके पास आकर उसे भी पार्टी में शामिल लोले को कहता है और बताता है कि एक जमाने में उसका भी जॉंग नामी एक अच्छा दोस्त था क्राप बिना उसकी बात सुने उसे अपना दोस्त बना लिता है और कहता है कि अपसे तो मेरे दोस्त होना इस दिये तुम्हारी इपास तके साली सिर्मदारी अब मेरी तो यहाँ कोई नुकसा नहीं पहुचा पाएगा जिसके बात अब हमें दिखाया चाता है कि सौन एस चेल का विजिट कर रहा है वो उससे देख रहा है और वो जबगट होने की कोशिश कर रहा है जहां सोना दभाओ सकता है जिस वक्ट पर उसे यहाँ एकोर केदी मिलता है जो उसे बताता ही कि इस जेल में 2 ग्रॉप्स बने हुए है एक ग्रॉप ग्राप का था तो दूसरा ग्रॉप था बाउ का बाउ जो कि बहुत ही खदरनाक कैदी था सबी लोग उससे डर कर रहते थे जब कि दूसी तरफ था ग्राप जो के बहादूर होने के साथ थाथ अच्छा भी था वो अपने ग्रूप के किसी भी बंदे का किसी भी किसम का नुकसान होनी नहीं देता था वो हर तरहा से उनकी लिफासत कहता था इस कैदी से ये सारी कहानी सुनने के बाद Zong कहता है अरे नहीं नहीं मुझे किसी ग्रूप में नहीं शामिल होना वो लोग बाते करी रहे थे कि आचानक कुछ कहती उसको पकड़कर बाओ के सामने ले आते हैं ये असल में बाउ की ग्रूप के लोग थें जो उसे टॉचर करते हैं कभी उसे मारते हैं तो कभी उसका मूँ पानी बड़बाते हैं और ये सारी काम वो इसलिए करी हैं कि डर कर जॉण बाउ का ग्रूप जॉइन कर ले और जब बाउ की वो गंदी थूक वानी चाहे पेने का टाइम आता है तो अचानक कोई उसके हाथ से कप गिरा देता है ये और कोई नहीं था बलके ग्राब था वो बाउ से कहता है कि सौन मेरे क्रूप का बनता है क्योंकि वो मेरे रूम में रहता है इसलिए हाथ दे तो उसके ओपर कोई जबरदस्ती नहीं कर सकते क्राब और क्राब के लोग जॉँग को अभी हाथ से लेकर चले जाते है और सौन के उसके हाथ से निकल चान की वज़चा से बाउ को यहाँ आ जाता है जबरदस्ती उसे वो खाना खाने पर मजबूर करता है जो सारा तमाशा क्राब पर देख चुका था और इसलिए इन दो नव ग्रूप्स में लड़ाई शुरू हो जाती है चैर यह लड़ाई तो खत्ब होई कही अगले दिट हम दे देखा जोंग को जेल की साफ सफाई का गाम मिला है उसने मुखे का फाइद उठाया और गाम करते हुए उस पुराने कुए की तलाश में लग गया जिसके आस पास सोना दफन था उसकी ड्यूटी भी खत्म होने वाली थी सवाई करते करते वो लैप वेरी में पहुच जा जहां वो भी कोई का पता चलाने की कोशिश में ही था या चानक पीजे से बाओ और बाओ के लोग आ जाती हैं जो उसे पकड़ कर मारना शुरू कर चुके थे मार मार कर वो उसका बुरा हाल कर दीते हैं और अगरे सीम में दिखाश वाता है के क्राब यानी जोंक का दोस्त जोंक के लिए ताफिर परिशान है क्योंकि वो ड्यूटी खत्म होने के बाद भी अपने सेल में वापिस नहीं आया उसे यकीन था कि सब के पीछे सिरूर बाओ का ही हाथ होगा वो बाओ के पास जाके उससे सौंक का पुछना है जवाब में बाओ केता है अरे जी तुम्हारा दोस्त नहीं मिल रहा मैं बता दो सकता हूँ के वो कहा है पर तुम्हें मेरी शर्ट माननी पड़ेगी तुम्हें मेरी तूकी हुई चाहे पिलनी पड़ेगी जिस जौंकी बहुत साथ फिकर थी ना चाहते हुए उससे बाओ की बाओ की बाओ की बाहत माननी पड़ती है जिसके बाओ की लोग उससे बताते हैं कि सौंक कच्च्रे के डपे में है बिना वक्ट जाया कि ए ट्रैप और उसके सब इस्थाती जैसे ही कच्च्रे के बाक्स के पास जाते हैं तो सौंक उन्हें अंदर बंद मलता है उसके मूँ को एक प्लास्टिक ट्रैप से बंद किया गया था जिसके वज़ा से वो कुछी दें में मर जाता पर शुकर है कि यहाँ ग्रैप आगया ग्रैप अपने दोस्त के सख थोरे वाली जियाती और अपनी बेस्ती का बदला अब बाउ से लेने का वैसला कर लिता है और इस बात के लिए अब सौंग भी त्यार है इसलिए नहीं कि बाउ ने उसे मारा तो उसने कोई बाउ के साथ दुश्मनी बिला ली बल्कि उसका तो सारा फोकस अपने मिशन पे याईनी सोने को हासल करने पे है वो सोच रहा था कि अगर इन दोनों ग्रूप्स के लड़ाई हुए स्टोर की दरफ वड़ता है पर इससे पहले कि वो स्टोर को खोल पाता पीचे से बाउ और उसके आथ में आकर उसकी खूब फैटी लिखा दे है लड़ाई करने की बज़ा से अब क्राब, जॉंग और बाउ को सबसे अलेदा अलेदा जीर में बन कर दिया क्या था चाहन रहती हुए जॉंग अपना मकस्त पूरा नहीं कर सकता था उससे में हाँ पर जॉंग क्राब से कहता है कि यार बस करो, मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत थी तुम मेरे लिए नहीं लड़ा करो मैं अपनी इफादत खुद कर सकता हूँ जबसे तुम मेरे जिन्दर की में आया हो मेरे जिन्दर ही मुश्किल हो गई है ये सारी बाती क्राब को उदास कर गी थी वो तो जॉंग को अपना दोस मानता था वो जॉंग को अफ अपनी कहानी सुनाता है कि क्यों वो जॉंग की हमेशा इतनी गयर करता है उसका जो पुराना जॉंग नामी दोस था उसने क्राब को गैंग्स्टर से बचवाने के लिए अपनी जान देती थी क्राब को जॉंग के अंदर उसका पुराना दोस नजर आता था वो बताता है कि उसके महने के पाल मैंने उस दिन से कसम खा ली कि जैसे मेरे दोस ने मेरे जान बचाई है ऐसे ही हमेशा मैं अपने साथियों का सयाल रखूँगा बस इसलिए मैं तुम्हारी मदद करता हूँ ग्राब की ये सारी कहानी सुनकर सॉंग पर इमोशनल हुचका था और अब वो उसके पास आकर उसे अपने जेल में आने का असल मकसद समझाता है सॉंग उसे बता देता है कि वो यहाँ अपने बेस्मेंट पे से अपनी फामली का सोना चुराने के लिए आया है जहां कि गाहर की गर्दन के उपर ये लोग एक अजीब साथ कामिकल चुरा देते हैं जिससे उसकी गर्दन पे एनरजी हो जाती है उसे अमेरजन्सी में मेडिकल रूम लेजाए चाहता है और पीछे से मोका पाते ही क्राब उसका यूनिफॉर्म चुरा लेता है जोंग उस यूनिफॉर्म को पेहन कर स्टोर रूम के अंदर शाता है जहां उसे जील का एक निया नक्षा मिला जिसके मताबिक वो पुराना कुवाँ जिसके आसपास सोना दपन था वो अब लांडरी रूम में था ये लोग जैसे देसे करकर लांडरी रूम तक पहुचे और नक्षी के मताबिक जहां कुवाँ होना चाहिए था वहाँ उन्हें एक दिवार नज़र आई इन्हें यकीन था कि इस दिवार को तोड़ने पे उन्हें पीछे कुवाँ मिने जाएगा प्रिकड़ी को उठाते ही वहाँ पे एक अलमारी खुल जाती है जिसके अंदर काई सोने की बार्स थी जिनकी कीमत पांचो करोड़ों डॉलर से भी साथा हो सकती थी ये देखर तो सौंग की आँखी खुली की खुली ही रह गई सोंग ने सबसे पहले इनके अंदर से कुछ बार्स व्राप को दिये लेकिन व्राप कहता है कि मेरा इस सोने पी कोई हक नहीं ये तुम्हारा सोना है और तुम भी इससे लेकर जाओ ये लोग अब सारे सोने को एक कपड़े में चुपा देते हैं और लॉंडरी रूम में रखे हुए कपड़ों के साथ लेकर बाहर आज आते हैं ये लोग जानते थे कि लॉंडरी हुए कपड़े 22 दारी को जिल से पाहर जाएंगी और ये वही दिन था जिस दिन जॉंग को भी जिल से रहाई मिलने थी इनका प्लान दक्रीबन दक्रीबन काम्या भी होने वाला था और जॉंग इस जिसको लिएकर बहुत खुश था वो क्राप को बताता है कि अब वो अपना स्थारा कर्स उतार कर फाइनली अपना सपना पूरा कर सकता है यहनी वो अम एक प्रोड्यूसर बनकर फिल्म्स बना सकता है क्राप का साफ दिल देखकर जॉंग ने अब क्राप से बाता किया कि जब वो भी जिल से बाहर निकलेगा तो वो तोनों मिलकर एक रेस्टरॉन बनाएंगे जो कि सिर्फ क्राप का होगा सब कुछ तो प्लान के अकॉर्डिंग ही चल रहा था पर यह बाहू वो उने सुका सांस थोड़ी लेने देता वो फजूर में ही इनसे लड़ाई कर लेता है जो करते हुए जोंग का चुपाया हुआ सोना उसके सामने आ आ जाता है इनकी इस लड़ाई के चलते यहाँ पर गार्ज प्या चुकी थे इससे पहले कि सोना उनकी नज़रों में आशा था पता चलता है कि यह तीनों सोना चुपा चुकी थे बाहो यहाँ पुरी स्वालों से छूट पो देता है कि सोन का पाउं पी संक्ला था लड़ाई नहीं कर रहे थे मैं तो यहाँ उनकी मदद करिकर रहा था जौंग भी उसके हां में हां मिला चुका था और अपने दुश्मन के साथ जौंग को बलता देखकर क्राब को बहत हिरानी होती है उसके दिल में यह पाट आगी थी जादा बिमार है इतनी कि उसे स्टर्श्री करने पड़ेगी इसलिए वो ना चाहते हुए भी अब जौंग का साथ चाहता था उसे जौंग का सोना नहीं चाहिए था वो बस जौंग के साथ उनके प्लैन में मिलकर यहां जेल से भाकर अपनी बीटी के पास जाना चाहता था पिरोनों ने आज से दो हफते बाद जेल में होने वाली एक पार्टी में सब को शक्मा देकर जेल की एक पुरानी स्वरूंग से यहां से बाहर निकलने का प्लैन बनाया प्लैन तो अचा था लेकिन एक नए प्रॉब्लम थी जोंग जोगी 22 सारी को चुटने वाला था भू कैसे अपना सोना लेकर यहां से बाहर जाता उसे सोने को अपने साथ ने जाने के लिए बाउ के साथ प्लैन के अकॉर्डिक चलना था अब अपने प्लैन के मताबिक चलने के लिए जोंग और बाउ तोले मिलके लड़ाई करते हैं लड़ाई के चलते जोंग को कुछ और दिन की सरजा होच जाती है और ये लोग अपने प्लैन के उपर काफ करना शुरू करते हैं के ये फाइदा उठाते हुए ये लोग उस टैनल के तरफ निकल गए जहां से दूसी तरफ समुदर था टैनल में चलते चलते इनके सामने अब वो दर्वासा प्याच चुका था जिसके दूसी तरफ समुदर था दूसरी तरफ गार्ट्स को भी ये पता चुल किया था कितीन कैदी गाइब हैं और ये सब चो कुछ यहां हुआ है वो ज़रूर इन कैदीयों कही किया धरा है जहां इन लोगों ने अपने बनाए हुई एक बॉम के सर्गे जहां वो बड़ा सा दर्वासा तोड़ किया जिसके दूसरी तरफ समुंदर था बाहे बाहु के आदमी कष्टे लिए तयार थे अब फाइनली बस इन्हें हाँ से भागना था लेकिन इस वक्त पर बाहु दुबारा इन्हें धोका देता है वो अपना चाहकों को निकाते इन दोनों को यहां कतल करने वाला था क्योंकि उसके दिल में रियालर्श थी हुस्तारा सोना खुद हासिल करना चाहता था इसे पहले कि बाहु क्राप को मार देता सौंग उसके सामने आ चुका था और इसलिए वो बहुत ज़्यादा सख्मी हो गया था क्या चाहता है कि इसके बाद इन तीरों के दर्मियान भी लड़ाई शुरू हो जाती है बाहुत जो कि एक खतना क्रिमिनल था उना ने मार वाय कर इन दोनों का पुरा हाल कर दिया था यहां क्राब अब उससे कहता है कि तुम पेशक सारा सोना ले जाओ पर हम दोनों को इस जिन्दा छोड़ दो लेकिन वो क्राब के बाद क्यों मानता चेले में तो हमेशा क्राब उसका दुश्मन रहा था वो क्राब को अब समंदर के अंदर किनाना चाहता था और जैसे ही वो क्राब को गराता है पर वक्त रहते ही क्राब एक रस्टी को पगड़ लेता है जिसका दूसरा सिरा सौंग के हाथ में था यनि इस वक्राब की जान सौंग के हाथ में थी यहां सौंग को वो सारे लमहें आताते हैं जब जब क्राब ने उसकी मदद की थी एक सच्चे दोस के तरह उसका साथ दिया था और अब वो क्राब का साथ नहीं छोड़ने वाला था क्राब के ठीक सामने बाओ भी खड़ा था अपने एक हाथ से रसी को पकटे हुए क्राब उसे चक्मा देते हुए जल्दी से पानी में गिरा देता है और दूसरी तरफ सौंग अपना पोरा सोर लगाती हुए अपने दोस क्राब को समुंदर में गिरने से बच जा लेता है बाओ तो मारा जा चुका था और इनके सेफ़ी जेल में वापिस आते ही या स्क्योटी आर्ट्स भी उन्हें ढोलते हुए आ चुके थे जेने देखकर ये दोनों अपने आपको शराफत से उनके हवाले कर दीते हैं जेल से भागने की कोशिश की वज़ा से इनके ससा थोड़ी बढ़ाई तो चाती है लेकिन कहानी की आखिर में एक अच्छी सी समय बताई चाती है कि क्राब जिस वज़ा से इस जेल से भागने चा रहा था वो वज़ा खतम हो चुकी थी यनि उसकी बेटी का इलाज अच्छे से हो गया था और दूसी तरफ जो सारा सोना ये लोग यहां से लेकर भागने वाली थे गवर्मेंट उस सोने के बारिस का पता चलाते हुए ये एलान कहती है कि ये सोना जोंग के ग्रैंटपक था और क्योंकि अब वो इस दुन्या में नहीं रहे इसलिए सोने का असल हगदार सेफ जोंग ही है उस तहाब अमीर होने का सबना पूरा हो गया वो जैसे चाहता था अब वो वैसे जिन्दगी गजा रहा है वो एक प्रोड्यूसर बन चुका है और अपने ही लिखी हुई कहानिया अपने ही तरीके से फिल्म कहता है उसने अपने सबसे अच्छे दोस्त क्राप के साथ मलकर रेस्टरॉन भी बनाया है और यही समपताते हुए ही कहानिया खत्ब होजाती है